हाय गाइस, कैसे हैं आप सभी लोग? आई होप अच्छे होंगे। और आज के इस वीडियो में देखने वाले हैं जो भी छात्र BSc 3rd year में है उनके लिए हम मिलिट्री स्टडीज का पेपर लेके आए हैं और इस पेपर का नाम हो जाएगा स्थैतिक विचारों का विकास। ठीक है, अब इसमें आपको बताने वाला हूँ जो भी 2022 में पेपर देने वाला है तो ये 17 से 18 क्वेश्चन याद करके आप 85% प्लस लेके आएंगे। मैं आपसे वादा करता हूं कि आपको फेल नहीं होने दूंगा और जो क्वेश्चन बता रहा हूं इन क्वेश्चनों को याद कर लो, इसके अलावा कुछ और मत पढ़ना, मैं अब भी बोल रहा हूं आपसे। ठीक है, तो आप याद रखना है, आप यूपी के किसी भी यूनिवर्सिटी से हैं, बिहार की किसी भी यूनिवर्सिटी से हैं, एमपी से हैं या फिर उत्तराखंड यूके से हैं, तो आपको क्या करना है याद रखना, आपके पास बुक नोट्स गेस्ट पेपर तो आपने लाए होंगे ना मार्केट से खरीद के, आपके पास सब कुछ होगा, तो आप उसको ओपन करिए और जो जो क्वेश्चन मैं आपको बता रहा हूँ उस पर टिक लगा लीजिए। जो क्वेश्चन आपके बुक में मिल रहा है आप उसको टिक लगा लेना, मैं आपसे वादा करता हूँ उसको ही पढ़ लेना और अच्छे तरीके से याद करके आप 85% प्लस ले आएंगे, आपको फेल करने वाला कोई नहीं है। समझ रहे हो मेरी बात को ध्यान से सुन लेना। मैं आप टिक लगा लो फटाफट, आपके पास ओपन करो नोट्स को और टिक लगाओ जो बता रहा हूँ। लगाओ बेटा टिक लगाओ फटाफट, क्या रहेगा देखो ध्यान से क्या रहेगा सभी लोग बताएंगे। देखो यहाँ की बात करने वाले, पहला क्वेश्चन देखो सभी लोग बताएंगे। देखो पहले टिक लगा लेंगे अपने बुक नोट्स गेस्ट पेपर जो भी आपके पास है। ठीक है, यहाँ बोला गया है जो युद्ध कला है, युद्ध कला पर सन, जो संतजू था उनके विचारों की व्याख्या करनी है और उनका योगदान क्या रहा है। संतजू के बारे में बहुत बहुत ज्यादा पूछा जाता है कि संतजू के विचारों के बारे में योगदान बताओ युद्ध कला में, तो ये याद करना है। और जो कह सकते हैं मैकाल, कह सकते हैं मैकियावेली था, मैकियावेली के जो युद्ध विचार थे, तो मैकियावेली के और संतूजी के बहुत ज्यादा पूछे जाते हैं युद्ध विचार क्या रहे कि वो युद्ध कैसे करना चाहिए, क्या तरीका है युद्ध करने का, उन विचारों के बारे में आपको याद कर लेना है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे टिक पूछता है। देखो स्ट्रेट स्ट्रेटजी जो युद्ध कला है उसकी कुंजी पर आपको टिप्पणी लिखनी है, मतलब उस एक कुंजी है, ये बोला गया है युद्ध कला की कुंजी है, आपको ये कथन है, इसको स्पष्ट करिए, आप इस पर टिक लगाएंगे। साथ ही साथ दूसरा क्वेश्चन है सम, आ, कह सकते हैं सामुदायिक शक्ति के सिद्धांत, तो सामुदायिक शक्ति के सिद्धांत क्या है आप इसको याद करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है कार्ल जो मार्क्स थे, मार्क्स थे उनके सामाजिक विचारों के बारे में आपको याद कर लेना है, ये मोस्ट इंपोर्टेंट है। उसके बाद में आता है जो कह सकते हैं जो लिडियन हॉर्ड थे, ठीक है, उनके विचार और उनकी युद्ध नीति के बारे में आपको याद कर लेना है, मोस्ट इंपोर्टेंट है। साथ ही साथ जो डुहेट, डुहेट के जो वायु युद्ध था, वायु मतलब वायु यानों के द्वारा जो युद्ध होता है उसके नियमों का परिवर्तन वर्तमान में उपयोगिता क्या किया गया है, मतलब उन नियमों का जो वर्तमान में उपयोगिता क्या है, मतलब उस समय जो, जो कह सकते हैं डुहेट ने जो नियम दिए थे वायुयान जो लड़ाई करने के, मतलब कुछ अपने नियम दिए थे उन्होंने कि ऐसे लड़ाई करना चाहिए वायुयान में, वायु युद्ध करना चाहिए तो ऐसे करना चाहिए, तो उसकी उपयोगिता के बारे में आपको दिखाना है। ठीक है, और ये देखो छापामार युद्ध से संबंधित जो भी आता है बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। छापामार युद्ध तो 100% एग्जाम में आता है, आपको इसको रट लेना छापामार युद्ध के बारे में। ठीक है, उनके जो चेगवेज बारह था उनके विचारों के बारे में। ठीक है, तो चेगवेज बारह के बारे में देख लेना, बहुत इंपॉर्टेंट है। साथ ही साथ आपसे पूछ लेता है एक।
इसको देखेंगे। उसके बाद में आता है, ये पूछा जाता है मायो जो मायोतुश्रे था उनके तुंगे के जो गुरेला युद्धकर्मी था, गुरेला युद्धकर्मी जिसे बोलते हैं, उसके सिद्धांतों की विवेचना करनी है, ये मोस्ट इंपोर्टेंट है। उसके बाद में है भयादोहन क्या होता है, मोस्ट इंपोर्टेंट पर रख लेना है, मोस्ट इंपोर्टेंट, बहुत ज्यादा वेरी वेरी इंपोर्टेंट है ये भयादोहन के बारे में और उनकी युद्ध नीति के बारे में मोस्ट इंपोर्टेंट है। और देखो यहाँ से करा शस्त्र जो नियंत्रण एवं निशस्त्रीकरण, ठीक है, देखो शस्त्र का नियंत्रण करना और निशस्त्रीकरण जो देख रहे हैं आप, इनकी समस्याओं को विचार करना है और ये कितने प्रकार के होते हैं वो आप याद करेंगे। आधुनिक शास्त्रों शस्त्रों, देखो यहाँ बोला गया आधुनिक शस्त्रों ने, ठीक है, शस्त्रों ने विश्व की जो असुरक्षित कर दिया है, ये आप इसको स्पष्ट करना। ये कथन होगा कि आधुनिक शस्त्रों ने, जो आधुनिक के जो शस्त्र हैं, जो शस्त्र कहते हैं ना, जो मतलब तलवार वगैरह सब शस्त्र कहलाते हैं, ठीक है, बंदूक वगैरह सब शस्त्र कहलाती है, उनमें क्या क्या है, विश्व में असुरक्षित कर दिया है, इस पर आपको स्पष्ट करना है, ठीक है। और जनरल एक थे, जनरल जो जोमेनी थे, ठीक है, उनके जो प्रमुख जो कूट कह सकते हैं कूटनीतिक विचारों के बारे में, उनके कूट जो कूटनीतिक कौन मतलब कूटनीतियां क्या थी उनकी, वो देखना है, कूटनीतिक विचार क्या थे, ठीक है, जनरल किनके जो जोमिनी के, ठीक है, जनरल जोमिनी के, वो आपको याद करना है। और ले कह सकते हैं लेनिन के युद्ध संबंधी विचारों के बारे में याद कर लेना है। और महान कूट योजना क्या होती है, महान कूट योजना को याद कर लेना मोस्ट इंपोर्टेंट है। देखो छापामार युद्ध की कलाओं, ठीक है, कलाओं पर जो कह सकते हैं माहों के युद्ध विचार क्या है, तो माहों के युद्ध विचारों के बारे में याद कर लेना, माहों के युद्ध विचार क्या है, ठीक है, माओ के जो ये था। और साथ ही साथ ये दो क्वेश्चन और देखना है, बस इससे ज्यादा कुछ नहीं देखना। देखो अंतर्राष्ट्रीय जो विवाद होते हैं उनकी शांतिपूर्वक उपाय क्या क्या होते हैं, ठीक है, अंतर्राष्ट्रीय कोई विवाद हुआ तो उन पर शांतिपूर्वक हम उपाय कैसे कर सकते हैं उसके बारे में आपको याद करना है। सुरक्षा नीति क्या होती है और साथ ही साथ निवारक क्या है, देखो निवारक के बारे में और उनकी सुरक्षा नीतियों के बारे में आपको याद कर लेना। ये थे 2022 में आने वाले क्वेश्चन, इससे अलावा कुछ और नहीं पढ़ना है। आपसे वादा कर सकता हूं कि इन क्वेश्चनों को याद करके आप पिचासी परसेंट प्लस लाएंगे। ये मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, इससे बाहर कुछ नहीं जाएगा। आप अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल Paper Hacker को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए, प्रीवियस ईयर के पेपर को भी आप देख पाएंगे, प्रीवियस ईयर के पेपर आप प्ले लिस्ट में जाकर देख लीजिए, अपने यूनिवर्सिटी लिस्ट सब डाल रखे हैं। Thank you, good bye, bye bye. Channel को सब्सक्राइब कर लेना।